चलिए भैया, अपडेट आ चुका है श्रीलंका और पाकिस्तान के बीच में जो वार्म अप मैच खेला जा रहा है उसका सबसे बड़ा अपडेट अभी जस्ट तुरंत ही आया है। आपको मैं बता दूं कि पाकिस्तान ने 342 रन बनाए श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड 11 के जवाब में। मतलब श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड 11 ने एक सौ छियानवे रन पहली पारी में बनाया था और इसके बाद जो है पाकिस्तान की टीम ने पहली पारी में 342 रन बना दिए हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि बाबर आजम का शतक आया या नहीं आया, सऊद शकील का शतक आया या नहीं आया, क्योंकि कल तो शान मसूद तिरासी रन बनाकर आउट हो गए थे। तो आपको मैं जवाब देता हूं, दरअसल में रिटायर्ड आउट हो गए थे बाबर आजम। जैसे ही लंच हुआ उसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए नहीं आए, सऊद शकील भी बल्लेबाजी करने के लिए नहीं आए। इसका मतलब है कि बाकी बल्लेबाजों को बल्लेबाजी करने के लिए जो है बाबर आजम ने मौका दिया। और ये वार्म अप मैच है, कोई बड़ा मैच नहीं है, ऑफिशियल मैच नहीं है कि भाई बाबर आजम टिके हैं तो भाई आप तो दोहरा शतक शतक मार के ही जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो रिटायर्ड आउट हो गए, थोड़ा आराम लिए और इसके बाद बाकी बल्लेबाजों को भी बल्लेबाजी करने का उन्होंने मौका दिया। स्कोरबोर्ड पूरी तरह से आया नहीं है, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जो है तीन सौ अपने ट्विटर हैंडल पे डाला है और पाकिस्तान टीम ने 342 रन बना लिए हैं। श्रीलंका बोर्ड 11 ने एक सौ छियानवे रन बनाए थे, उशादा फर्नांडो ने एक सौ छियानवे, सॉरी, एक सौ छियानवे में अपना शतकीय पारी उन्होंने खेली थी। इसके बाद कल का दिन का आपको भी पता है कि शान मसूद ने जो है तिरासी रन उन्होंने बनाए, बाबर आजम ने उन्यासी रन बनाए और सऊद शकील जो है इकसठ रन बनाए। बाकी बल्लेबाजों ने कितने क्या रन्स बनाए हैं उसका अभी तक कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि स्कोरबोर्ड ही नहीं आया। जब तक मैं टी ब्रेक नहीं होगा तब तक मैं स्कोरबोर्ड आपको नहीं सुना सकते। लेकिन जो ताज़ा अपडेट्स है वो ये है कि पाकिस्तान ने पहली पारी में 342 रन बना लिए हैं। अब जो है शाहीन शाह अफरीदी या फिर पाकिस्तान टीम जो है एक बार फिर से गेंदबाजी करने के लिए उतरेगा। आपको मैं बता दूं कि 16 तारीख से मुकाबला शुरू है। जी हां, 16 जुलाई से जो है मुकाबला शुरू होगा और इसके बाद जो है 24 से 28 तक जो है दूसरा मुकाबला खेला जाएगा। बीच में 4 दिनों का ब्रेक रहेगा। डब्ल्यूटीसी का ये जो नया साइकिल शुरू हुआ है उसमें ये पाकिस्तान का पहला टेस्ट टूर होने वाला है और ये बाबर आजम पर सबकी निगाहें होंगी, क्योंकि पिछले साल बाबर आजम जो है होम टेस्ट सीरीज उनका भी आपको भी पता है कि आ, कुछ ठीक नहीं गया था, सारे स्टार गेंदबाज थे वो इंजर्ड होके बाहर हो गए थे। शाहीन शाह अफरीदी लंबे समय के बाद जो है लौट रहे हैं। तो ऐसे में देखने वाली बात ये होगी कि ये सीरीज कैसा जाता है।
बाबर आजम एंड कंपनी के लिए। आप लोग दुआएं करिए कि बाबर आजम जो है ढेर सारे रन्स बनाए, ढेर सारे रिकॉर्ड्स बनाए, लेकिन वो टीम के जीत के काम आए। और एक जो है ना कहता है कि टीम का प्रदर्शन, सारे खिलाड़ी अगर योगदान देते हैं ना तभी जाकर जो है आप मुकाबला जीत सकते हो। और टेस्ट टेस्ट मैच जीतने के लिए टोटल 20 विकेट्स आपको लेने पड़ते हैं। ऐसे में शाहीन शाह अफरीदी, अफरा अबरार अहमद, आमिर जमाल, नोमान अली, जिन जिन को भी खेलने का मौका मिलेगा उनसे कंट्रीब्यूशन की उम्मीद आप कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।